Hello friends, welcome back to my channel. Today we are going to see practice set 2.3 part 3। इसके पहले की वीडियो में हमने पार्ट 2 देखा था। पार्ट 2 में हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड practice set 2.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड दोनों को सॉल्व किए थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसका लिंक आई बटन पे दिया गया, वहाँ जाके वीडियो को देख सकते हैं। आज की वीडियो practice set 2.3 में पार्ट 3 में क्वेश्चन नंबर थर्ड जो दिया उसे हम सॉल्व करने वाले। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो दिया हुआ है that is classify the given pair of surds into like surds and unlike surds. इस तरीके से दिया गया है क्वेश्चन। क्लियर? तो हम देख लेते हैं पहले लाइक सर्ड किसे बोलेंगे और अनलाइक सर्ड किसे बोलेंगे, पहले वो हम देख लेते हैं। अगर लाइक सर्ड होगा, पहले हम देख लेते हैं अगर लाइक सर्ड होगा, लाइक सर्ड के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए। लाइक सर्ड में उसका रेडिकेंट जो होगा, सर्ड का जो रेडिकेंट होगा, रेडिकेंट एंड ऑर्डर, ये दोनों चीज़, radicand and order of surds, order of surds are same. तो इस तरीके से जो उसका रेडिकेंट होगा एंड जो ऑर्डर होगा वो दोनों सेम होगा, तो हम बोल सकते हैं कि वो जो है लाइक सर्ड है। क्लियर? फर्स्ट वन, जो फर्स्ट क्वेश्चन है that is the square root of 52 first and next one is 5 root of 13। इस तरीके से क्वेश्चन दिया हुआ है। अब इसे हम देखकर हमें आइडेंटिफाई करना है, सिंप्लीफाई करके आइडेंटिफाई करना है कि ये लाइक सर्ड्स है और अनलाइक सर्ड्स है। तो पहले हम इसे सिंप्लीफाई करके देख लेते हैं। Root of 52 is equal to यहाँ पे 13 4 जा 52 is equal to, अभी यहाँ पे 4 है, 4 को हम बाहर ले लें, square root of 4 into square root of 13। अब स्क्वायर रूट ऑफ 4 जो होगा ये इसे क्या हम लिख सकते हैं, 2 रूट ऑफ 13 इसे हम लिख सकते हैं। Clear? 5 root of 13, 5 square root of 13। अब इसे हम सिंप्लीफाई नहीं कर सकते हैं, तो इस तरीके से इसमें क्या है, इसमें रेडिकेंट सेम है, 5 स्क्वायर रूट ऑफ 13। यहाँ पे क्या है, रेडिकेंट इक्वल टू 13, रेडिकेंट यहाँ पे क्या है 13 है, और यहाँ पे भी रेडिकेंट क्या आया है फर्स्ट में 13, स्क्वायर रूट ऑफ 13, यहाँ पे भी स्क्वायर रूट ऑफ 13। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जब फर्स्ट हमने स्क्वायर रूट ऑफ 52 को सॉल्व किया तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 2 into square root of 13 आ रहा है, तो यहाँ पे इसका ऑर्डर क्या है 2 है। और सेम थिंग जब हमने यहाँ पे नेक्स्ट को that is 5 square root of 13 को सॉल्व किया तो यहाँ पे भी क्या है, ऑर्डर जो इसका है that is 2 and जो रेडिकेंट है that is 13। तो यहाँ पे radicand 13 and order 2, order 2। तो इस तरीके से रेडिकेंट एंड ऑर्डर दोनों सेम होने की वजह से ये क्या होगा, square root of 52 and 5 square root of 13, ये जो है क्या है, लाइक सर्ड्स हैं। We can say these are like surds.
जब रेडिकेंट सॉल्व करने के बाद में जो दोनों सर्ड्स दिए हुए हैं उसे सॉल्व करने के बाद में, सिंप्लीफाई करने के बाद में अगर उसका रेडिकेंट एंड ऑर्डर दोनों सेम हो रहा है तो हम उसे क्या बोलेंगे, लाइक सर्ड्स बोलेंगे। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ऑर्डर जो है एंड ऑर्डर that is यहाँ पे 2 दिया हुआ है। यहाँ पे भी जब हमने 5 स्क्वायर रूट ऑफ 13 को यहाँ पे देखा तो यहाँ पे भी ऑर्डर क्या है, 2 है। तो इस तरीके से दोनों को सिंप्लीफाई करने के बाद में रेडिकेंट दोनों में 13 है एंड दोनों में ऑर्डर 2 है, इसके लिए क्या है, लाइक सर्ड है। Next question, question number 2, square root of 68 and 5 square root of 3। Second question में square root of 62 and 5 square root of 3, इस तरीके से दो क्वेश्चन दिए, दो सर्ड्स दिए हुए हैं। इसे हमें सिंप्लीफाई करके बताना है कि ये लाइक सर्ड्स है और अनलाइक सर्ड्स है। लाइक सर्ड्स होने के लिए क्या दो कंडीशन होनी चाहिए, पहले तो इसके जो रेडिकेंट है ये रेडिकेंट सेम आने चाहिए, दूसरा इसका ऑर्डर जो है वो सेम आना चाहिए। तो हम सिंप्लीफाई करके देख लेते हैं। फर्स्ट ले लेते हैं first surd that is 68। 68 को जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे 17 4 जा 68 is equal to, यहाँ पे 4 को हम बाहर लेंगे किस तरीके से, यहाँ पे इस तरीके से अलग कर सकते हैं दोनों को, root 4 into square root of 4 into square root of 17 is equal to, यहाँ पे स्क्वायर रूट ऑफ 4 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 लिख सकते हैं, 2 into square root of 17। First हमने कर लिया, दूसरा 5 स्क्वायर रूट ऑफ 3, ठीक है। यहाँ पे क्या है, अभी ये दोनों को हम कंपेयर कर लेते हैं। इस तरीके से हमारा सिंप्लीफाई करने के बाद में यहाँ पे 5 रूट 3 है और यहाँ पे 2 रूट ऑफ 17 है। अभी ये दोनों को जब हम कंपेयर करेंगे, यहाँ पे सिंप्लीफाई करने के बाद में ये दोनों हमें चीज़ें मिली हैं, जब हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे 5 square root of 13 and 2 square root of 17, तो यहाँ पे जो रेडिकेंट है, यहाँ पे रेडिकेंट क्या है, 3 है, यहाँ पे रेडिकेंट क्या है, 17 है। मतलब जो फर्स्ट कंडीशन है कि radicand are same, first condition is radicand are same, radicand same, ये फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है। नेक्स्ट कंडीशन जो है ऑर्डर, यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर है, ऑर्डर सेम हो रहा है, ऑर्डर सेम। दो कंडीशन फॉलो होनी चाहिए, फर्स्ट कंडीशन रेडिकेंट सेम होना चाहिए, दूसरा ऑर्डर सेम होना चाहिए। तो ऑर्डर सेम है लेकिन रेडिकेंट सेम नहीं, क्योंकि यहाँ पे रेडिकेंट 17 है, यहाँ पे रेडिकेंट 7, यहाँ पे रेडिकेंट 3 है। तो इसके लिए क्या हम बोल सकते हैं, therefore 5 square root of 3 and square root of 68 are unlike surd. ये क्या है, अनलाइक सर्ड्स हैं, अनलाइक सर्ड्स। क्लियर। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि ये दोनों अनलाइक सर्ड्स हैं। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 3। Question number 3, 4 square root of 18 7 square root of 2। इस तरीके से क्वेश्चन दिया हुआ है। अभी यहाँ पे देख लेते हैं 4 स्क्वायर रूट ऑफ 18। पहले हम फर्स्ट सर्ड को ले लेते हैं, इसे हम सिंप्लीफाई करते हैं। 4 square root of 18 is equal to 4, यहाँ पे कर सकते हैं 2 9 जा 18 is equal to 4, यहाँ पे √2 इंटू √9 कर सकते हैं, is equal to 4 √2 into √9 को हम क्या लिख सकते हैं, √9 को 3 का स्क्वायर कर देंगे, ये कैंसिल होकर 3 हो जाएगा, देयरफॉर 4 √2 इंटू 3। ठीक है, now 4 into 3 √2 इसे हम लिख सकते हैं is equal to 4 3 ज़ा 12, 12 √2। जब हमने फर्स्ट सर्ड को सिंप्लीफाई किया 4 स्क्वायर रूट ऑफ 18 को, तो इसका क्या वैल्यू आया, 12 √2 आया। एंड नेक्स्ट 12 स्क्वायर रूट 2 आया फर्स्ट में, next one that is 7 square root of 2। अभी यहाँ पे देख लो 7 स्क्वायर रूट 2 है एंड जो इसका वैल्यू आया that is 12 square root of 2। ये दोनों सर्ड्स को जब हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे जो रेडिकेंट है, दोनों के जो रेडिकेंट है, radicand are same. First condition हमारे यहाँ पे सेटिस्फाई हो रहा है, radicand are same, first condition radicand are same, यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे भी 2 है रेडिकेंट। नेक्स्ट कंडीशन ऑर्डर, यहाँ पे भी ऑर्डर 2 है एंड यहाँ पे भी ऑर्डर 2 है, स्क्वायर रूट है मतलब दोनों जगह ऑर्डर 2 है, मतलब second condition order of surds are same, condition भी सेटिस्फाई हो रही है, मतलब दोनों कंडीशन यहाँ पे satisfy, radicand are same and order of the surds are same. That's why we can say 4 square root of 18 and 7 square root of 2 are like surds. Like surds मतलब जिसके ऑर्डर एंड जिसके रेडिकेंट सेम हो, तो इसके ऑर्डर एंड रेडिकेंट सेम है, that's why ये दोनों सर्ड जो है लाइक सर्ड्स हैं। क्लियर? तो इस तरीके से आज की वीडियो में हमने question number first, question number third का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड तीनों को हमने सॉल्व किया है। Now question number fourth, fifth, six ये आपके लिए है, आप इसे घर पे ट्राई कीजिए। अगर कहीं पे भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.